अगर दोस्तों आपके पास भी जो बजाज फिनसर्व का कार्ड है और आपका कार्ड दोस्तों जब ब्लॉक हो चुका है, यानी आप उस कार्ड से सामान लेने के लिए जा रहे हैं तो वहाँ पे आपको बता रहा है कि आपका कार्ड ब्लॉक हो चुका है और दोस्तों आपको जो है कार्ड को अनब्लॉक करने के लिए नहीं आता है, तो दोस्तों ये वीडियो को आपको फुल वॉच करना है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपका कार्ड जो है कैसे ब्लॉक होता है, किस वजह से ब्लॉक होता है, इसको कैसे अनब्लॉक करना है, सारा कुछ दोस्तों डिटेल में आपको इस वीडियो में बात करने वाला हूं। बस आपको वीडियो को फुल वॉच करना है, ठीक है। और चैनल पर नहीं तो चैनल को नीचे सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों बजाज फिनसर्व कार्ड को अनब्लॉक करने के लिए आपको सबसे पहले तो आपको ये पता करना होगा कि आपका कार्ड जो है किस वजह से ब्लॉक किया गया है, यानी आपने कौन सा वो गलती किया जिसके कारण से आपका कार्ड जो है ब्लॉक कर दिया गया है और इसको अनब्लॉक कैसे करना है वो मैं आपको पॉइंट बाय पॉइंट आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो वीडियो को जो है आपको बिना स्किप किए देखना है और वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को प्लीज एक लाइक कर देना, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको जो आपको ये पता करना होगा कि आपका कार्ड जो है किस वजह से ब्लॉक किया गया है, ठीक है। तो इसके लिए यहाँ पे मैं सबसे पहले तो मोबाइल का स्क्रीन रिकॉर्डिंग यहाँ पे मैं ऑन कर देता हूँ, ठीक है। और आपको पता कर लेना कि दोस्तों आपका कार्ड जो है किस वजह से ब्लॉक किया है। तो इसके लिए आप जो है बजाज फिनसर्व का जो भी एप्लीकेशन होता है दोस्तों उसको आप ओपन करेंगे, ठीक है। और सबसे पहले तो मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि ये जो एप्लीकेशन है इसको पहले आप लेटेस्ट वर्जन में इसको अपडेट कर लेंगे। अपडेट कैसे करना है तो इसके लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर पे आना है और यहाँ पे आपको सर्च बॉक्स में आपको बजाज फिनसर्व इतना आपको यहाँ पे सर्च कर लेना, ठीक है। जैसे ही आप बजाज फिनसर्व ऐप्स यहाँ पे सर्च करेंगे तो इसको आप लेटेस्ट वर्जन में इसको अपडेट कर लेंगे, ठीक है। अपडेट अगर आपने कर लिया तो इसको यहाँ से ओपन करेंगे, ठीक है। ओपन करने के बाद आपने यहाँ पे जो भी फिंगरप्रिंट डाला है या तो एम पिन से आप लॉगिन इसको कर लेंगे, ठीक है। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पे थोड़ा सा प्रोसेस लगेगा, आपको यहाँ पे वेट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं आपको सारा कुछ पॉइंट बाय पॉइंट आपको बताने वाला हूँ कि आपका कार्ड जो किस वजह से ब्लॉक किया गया और क्या क्या इसमें जो कंडीशन होता है कि जिससे कि आपका कार्ड यहाँ पे ब्लॉक होता है। तो इसके लिए यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेगा, नीचे यहाँ पे देख सकते हैं EMI card, ठीक है। आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे कि दोस्तों यहाँ पे कुछ इस प्रकार का इसका इंटरफेस आता है। जैसे कि दोस्तों मेरे अभी यहाँ पे जो कार्ड है बजाज फिनसर्व का, ये भी कार्ड मेरा ब्लॉक हो चुका है और मेरा किस वजह से कार्ड जो है ये ब्लॉक हुआ है वो मैं आपको बताऊंगा, जो कि आप ये गलती नहीं करेंगे जिससे कि आपका कार्ड जो है ब्लॉक नहीं होगा और किन किन वजह से जो है बजाज का कार्ड जो है ब्लॉक होता है वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। बस आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है। तो सबसे पहले तो दोस्तों देख सकते हैं मेरा कार्ड यहाँ पे जो है ब्लॉक हो चुका है, ठीक है। और ब्लॉक क्या वजह से हुआ जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है सिविल स्कोर लेस देन 720। तो दोस्तों इसमें बता रहा है कि मेरा जो सिविल स्कोर है, मेरा सिविल स्कोर 720 से नीचे गया है, ठीक है। इसके वजह से मेरा कार्ड जो है यहाँ पे ब्लॉक हो चुका है। और यहाँ पे अनब्लॉकिंग का टाइमलाइन यहाँ पे क्या बता रहा है, यहाँ पे जैसे कि देख सकते हैं लिखा हुआ है basic eligibility as when CIBIL is more than 720। तो दोस्तों जैसे कि मेरा सिविल स्कोर जो है 720 से प्लस हो जाएगा तो मेरा कार्ड जो है ये ऑटोमेटिक से अनब्लॉक हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आपका भी जो सिविल स्कोर जो है 720 से कम है और आपका जो कार्ड ब्लॉक हो चुका है तो वो 720 से ऊपर होने के बाद आपका कार्ड जो है ऑटोमेटिक से अनब्लॉक हो जाएगा। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पे एक पॉइंट आता है कि जैसे कि मेरा दोस्तों पहले सिविल 720 नहीं था, मेरा जो सिविल था 700 750 के बीच में था, ठीक है। लेकिन 720 कैसे वो मैं आपको बता देता हूँ कि जैसे कि दोस्तों मैंने यहाँ पे कुछ क्रेडिट कार्ड अप्लाई किए थे और मैं उससे कुछ यहाँ पे सामान कुछ परचेस किया था, ठीक है। उसका जो भी ई एम आई रहता है दोस्तों, ई एम आई रहता है दोस्तों, वो मैं एक ई एम आई लेट कर गया, यानी मैं भूल गया था, ठीक है। इसकी वजह से मैं पेमेंट नहीं कर पाया, इस वजह से मेरा सिविल जो है नीचे गिर गया, 720 से नीचे गिर गया, जिसके कारण से मेरा कार्ड यहाँ पे जो है ब्लॉक हो गया है। तो दोस्तों अगर आप भी जो है कोई भी सामान लेते हैं ई एम आई पे, ठीक है, और उसका जो है ई एम आई टाइम से पेमेंट नहीं करते हैं और आपका सिविल जो है 720 से नीचे गिर जाता है, तो आपको यहाँ पे जो है सबसे पहले तो आपका यहाँ पे बजाज कार्ड जो है वो ब्लॉक हो जाएगा, ठीक है। और दूसरा कारण जो है दोस्तों मैं ब्लॉक होने का, वो दूसरा मैं कारण आपको बता देता हूँ। दूसरा कारण है दोस्तों बी एफ एल पॉलिसीज, यानी आपका कार्ड जो है बी एफ एल पॉलिसीज के कारण से ब्लॉक हुआ है, तो उसको अनब्लॉक कैसे करना है। तो इसके लिए दोस्तों बी एफ एल पॉलिसी सबसे पहले क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ कि जैसे कि दोस्तों अगर आपके नाम पे मल्टीपल लोन चल रहा है, यानी 4-5 लोन चल रहा है, तो इसके वजह से भी आपका कार्ड ब्लॉक होता है, यानी ठीक है, यानी आपके नाम पे जो 4-5 लोन चलेगा या मल्टीपल लोन चल रहा है, तो इसमें बी एफ एल पॉलिसीज के कारण से ये कार्ड ब्लॉक हो जाता है। जब दोस्तों आप लोन को क्लोज कर देंगे, ठीक है, यानी एक आध दो लोन क्लोज हो जाएगा, तो आपका कार्ड जो ऑटोमेटिक से फिर ये अनब्लॉक हो जाएगा, ठीक है। आपको बजाज ऑफिस भी जाते हैं तो ये पॉलिसीज का कारण जो बताते हैं, तो इसमें भी आपको बजाज ऑफिस वाला भी कुछ नहीं काम करता है, ठीक है। यानी वो डायरेक्ट ये बताएगा कि आप जब आपका लोन क्लोज हो जाएगा एक आध लोन, तो आपका कार्ड ऑटोमेटिक से ये अनब्लॉक हो जाएगा। और तीसरा जो कारण है दोस्तों कार्ड को ब्लॉक होने का, वो कारण है कि जब आप दोस्तों बजाज कार्ड को यानी जो अप्लाई करते हैं तो उसमें जो भी लिमिट रहता है दोस्तों, आप उससे जो भी सामान लेते हैं तो कुछ आपको यहाँ पे डाउन पेमेंट देना पड़ता है, ये तो आपको बात पता होगा, ठीक है। यानी जो आपका कार्ड जो है 100% एलिजिबल नहीं रहता है आपको लोन देने के लिए, यानी आप कुछ भी सामान ले, 10,000 का सामान ले या 20,000 का सामान ले, तो इसमें आपको यहाँ पे कुछ ना कुछ डाउन पेमेंट आपको देना पड़ता है, जिसमें कि आप मान लीजिए कि आपके कार्ड पे जो 70% जो है ई एम आई आपको देने के लिए रेडी है, यानी आपका कार्ड जो है आपको सिर्फ 70% का ई एम आई दे रहा है, यानी लोन दे रहा है, और 30% जो बच रहा है दोस्तों वो आपको डाउन पेमेंट देना पड़ रहा है। तो दोस्तों मैं आपको यही बात बताना चाह रहा हूँ कि दोस्तों अगर आपका कार्ड जो है 100% लोन देने के लिए रेडी नहीं है, यानी एलिजिबल नहीं है, कुछ यहाँ पे 70% है, 80% है, और वही आप जो है दोस्तों फ्लिपकार्ट, अमेजन, यानी कोई भी यहाँ पे जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म हो गया जिससे कि आप शॉपिंग करते हैं और वहाँ से कुछ भी आप शॉपिंग करके जो अपना कार्ड को यहाँ पे ऐड कर रहे हैं, यानी अपना कार्ड का डिटेल वगैरह डाल करके वहाँ पे कुछ सामान परचेस करने के लिए खोज रहे हैं, और आपका कार्ड जो है दोस्तों एलिजिबल नहीं है 100% ई एम आई के लिए, ठीक है, यानी लोन के लिए, और आप ये बार बार ट्राई करते हैं तो दोस्तों आपका पेमेंट नहीं होता है, तो इसके बावजूद भी दोस्तों आपका कार्ड जो है ब्लॉक हो जाता है, ठीक है। तो आपको ये भी काम नहीं करना है। पहले तो सबसे पहले आपको जो भी ई एम आई पे सामान लेना है, फ्लिपकार्ट, अमेजन, मिंत्रा से, ठीक है, आप जिसके भी जरिए सामान लेते हैं, ऑनलाइन प्रोडक्ट को परचेस करना चाहते हैं, तो सबसे पहले तो आपको जो है बजाज ऑफिस में जा करके आपको कार्ड का जो है आपको स्टेटस एक बार पता कर लेना है कि आपका कार्ड जो है 100 परसेंट के लिए एलिजिबल है या नहीं है। अगर आपका कार्ड 100 परसेंट के लिए एलिजिबल है लोन देने के लिए तो, तो आप जो है बेफिक्र होकर के अमेजन मिंत्रा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से आप शॉपिंग कर सकते हैं। वही आपका कार्ड जो है एलिजिबल नहीं है लोन देने के लिए, अगर आप तब पर भी आप ट्राई करें तो इसके बावजूद भी आपका कार्ड ब्लॉक हो जाता है। तो दोस्तों मैंने आपको तीनों पॉइंट आपको बता दी कि किन किन वजह से आपका कार्ड जो है ब्लॉक होता है। सबसे पहला पॉइंट है कि अगर आपका सिबिल स्कोर 720 से नीचे गिर चुका है तो इस वजह से आपका कार्ड ब्लॉक होता है, ठीक है। वही आपका 720 से प्लस हो जाएगा यानी ऊपर हो जाएगा तो ऑटोमेटिक से कार्ड ये अनब्लॉक हो जाएगा। और दूसरा जो कारण है बी एफ एल पॉलिसी, यानी आपके नाम पे मल्टीपल लोन चलता है तो इसके बावजूद भी आपका कार्ड यहाँ पे ब्लॉक होता है। इसको आपको यहाँ पे अनब्लॉक करने के लिए आपको सबसे पहले कोई ना कोई लोन एक क्लोज करना पड़ेगा। और तीसरा जो कारण है मैंने आपको बता दी कि आपका कार्ड जो सौ परसेंट के लिए एलिजिबल नहीं रहता है तब आप जो है ऑनलाइन सामान के लिए परचेस करते हैं तो इसके बावजूद भी आपका कार्ड यहाँ पे ब्लॉक होता है, ठीक है। तो दोस्तों मैंने आपको यहाँ पे तीनों पॉइंट बता दिया हूँ कि किस किस वजह से आपका कार्ड ब्लॉक होता है, ठीक है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को प्लीज एक लाइक कर देना, ठीक है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको कुछ डाउट है, कुछ मुझसे पूछना तो मुझे इंस्टा पे फॉलो करके मुझसे पूछ सकते हैं, क्योंकि दोस्तों मैं इंस्टा पे काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं हम किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।